गिरिराज जी, rahul gandhi ने ट्वीट किया है, उन्होंने कहा है कि उस सरकार की कई नीतियों से जो है वो संतुष्ट नहीं है, लेकिन जम्मू कश्मीर भारत का आंतरिक मामला है, इस पर किसी दूसरे देश से बात नहीं करनी चाहिए और जम्मू कश्मीर में जो आतंक फैलता है उसके लिए पाकिस्तान जिम्मेदार है, वो फैलाता है वहाँ पर।
देखिए, भगवान करे कि rahul gandhi को राष्ट्र के प्रति सद्बुद्धि दें। सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या आए, गाना था। rahul gandhi के कारण पाकिस्तान यूनाइटेड नेशन में चला गया, इन्हीं का कोट करते हुए। rahul gandhi का लग रहा था कि भाषा पाकिस्तान की भाषा मिला हुआ है, कौन किसकी भाषा है। ये जब लगा कि जमीन नीचे से खिसक गई है तब ये बयान आया। और गांव की कहावत है, सौ जूते भी खाए सौ प्याज भी खाए। वही हाल rahul gandhi का। तीन सौ सत्तर हटने के बाद पूरे कांग्रेस का जो स्टेटमेंट है, पूरे कुनमा, राहुल के कुनमा का, वो देश के विरुद्ध रहा है। मैं इतना ही कहूंगा।
ये पाकिस्तान जो यूएन चला गया rahul gandhi के स्टेटमेंट को लेकर कि जम्मू कश्मीर में हालात ठीक नहीं है, आपको लगता है उस डर से rahul gandhi ने ये ट्वीट किया है पाकिस्तान के खिलाफ और ये कहा है कि जम्मू कश्मीर जो है भारत का अभिन्न अंग है और जो कुछ होता है वो पाकिस्तान कराता है?
देखिए, पूरा देश भारत के साथ था और साथ है। तीन सौ सत्तर हटने के बाद माहौल को पाकिस्तान की तरह खराब करने का काम, और जिसका लाभ पाकिस्तान ने लिया, rahul gandhi का कोट करके यूनाइटेड नेशन में गया। इससे बड़ा दुर्भाग्य और क्या होगा। मैं तो इसीलिए कहा, सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या हुआ।
वोट बैंक की राजनीति है
और क्या। जीवन भर सत्तर साल तक कांग्रेस ने वोट बैंक की राजनीति में देश को नुकसान पहुंचाया।
गिरिराज जी, आज एक पीआईएल के जवाब में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि देश में कोई भी कहीं भी जा सकता है, श्रीनगर भी जा सकता है। सीताराम येचुरी जो हैं वो उनकी तरफ से पीआईएल थी और अब सीताराम येचुरी भी श्रीनगर जाएंगे।
जाएं, प्यार से जाएं, घर भी बसाएं, क्योंकि अब कानून भी हट गया है। तीन rahul gandhi भी घर ले लें, लेकिन सत्तर साल तक जो घाव बनाया है नेहरू से लेकर के अभी तक, उस घाव को कुरेदे ना, कश्मीरियत के घाव को कुरेदे ना, उस पर महलम लगाएं, भाईचारे का प्रेम प्रेम बरसाएं।
rahul gandhi भी जाएं,
ये लोग जा करके आतंकवादी अलगाववादी को मदद करना चाहते हैं, ये काम ना करें। अगर ये काम करेंगे तो आगे देश की जनता आपका हिसाब लेगी।
सर, एक सवाल और है, पाकिस्तान जो है अपना एयर एयर स्पेस जो है वो भारत के लिए बंद करने के लिए के लिए तैयारी कर रहा है।
देखिए, पाकिस्तान को भी सद्बुद्धि आए, लड़ो ना, खूब लड़ो। प्रधानमंत्री ने कहा था खूब लड़ो, गरीबी से लड़ो। अब गधा बेच बेच करके कितना चाइना से पैसा लोगे, और आतंकवाद बेचना बंद करो, गरीबी से लड़ो। अगर गलती से पाकिस्तान ने कोई हरकत की, भस्मासुर बना, तो उसका पिंडदान भी भारत ही करेगा, प्रधानमंत्री।
जी, ये थे केंद्रीय मंत्री giriraj singh.